हेलो दोस्तों सो <clears throat> इस वीडियो में हम देखेंगे कि स्विच को Raspberry पाई के साथ कैसे इंटरफेस करते हैं। ठीक है सो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक स्विच कनेक्टेड है, ठीक है, थ्रू ब्रेडबोर्ड, और ये स्विच है, राइट। और इसके कनेक्शन आप देखिए कि इसका ये ये जो लेफ़्ट साइड आपको दिख रहा है ये पिन डिस्क्रिप्शन है Raspberry पाई का, ठीक है। इसके अंदर 3.3 वोल्ट भी है, 5 वोल्ट भी है, ग्राउंड भी है, राइट। सो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि एक स्विच का जो एंड है वो मैंने कोई एक GPIO में डाला हुआ है, ठीक है। और बेसिकली ये स्विच क्या है, इस टाइप की एक स्विच है जो कि नॉर्मली ओपन रहती है। मैं जैसे ही इसको प्रेस करूँगा तो ये शॉर्ट हो जाएगी, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट ये ओपन है। तो देखिए स्विच का एक एंड है वो GPIO में कनेक्टेड है और दूसरा एंड है वो मैंने 3.3 वोल्ट वाली पिन के साथ कनेक्ट किया हुआ है। और बाय डिफ़ॉल्ट मैं ये जो ब्लू वायर है वो GPIO है, उस पर बाय डिफ़ॉल्ट मैं ज़ीरो रखूँगा थ्रू प्रोग्रामिंग, राइट। वो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कैसे रखना है। अगर यूज़र स्विच नहीं प्रेस करता है और अगर मैं ये पोर्ट रीड करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, ज़ीरो। बट अगर यूज़र स्विच प्रेस करता है तो ये शॉर्ट हो जाएगा, मतलब 3.3 वोल्ट जो है वो शॉर्ट हो जाएगा। और जैसे ही यूज़र ने ये स्विच प्रेस की तो, और अगर मैं ये पोर्ट को रीड करूँगा तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो है, लेकिन बिकॉज शॉर्ट हो गया तो अभी वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। जैसे ही यूज़र ने स्विच रिलीज़ किया अगेन ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि मैंने डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो रखी हुई है। ये डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या है वो मैं आपको समझाऊंगा। ये कोड होगा हमारा, ठीक है। और ये कोड में और कुछ नहीं, सिंपल GPIO ही यूज़ किए है मैंने, बट इसमें हम उसकी डायरेक्शन सेट करेंगे एज इनपुट। नॉर्मली LED के लिए हम क्या करते हैं, हम उसकी डायरेक्शन सेट करते हैं एज आउटपुट और फिर हम उसके ऊपर कुछ लिखते हैं, ठीक है। बट ये स्विच है, सो स्विच को हमको रीड करना पड़ेगा। It's an input device, right. मतलब कि Raspberry पाई में से मुझे रीड करना पड़ेगा। बेसिकली स्विच का यूज़ क्या होगा, to take a decision, right. मगर मतलब अगर इफ़ यूज़र है press the switch then turn on the LED और display any message, right, this type of thing we will do. So उसके लिए स्विच को रीड करना पड़ेगा। तो ये प्रोग्राम में देखो first two line is simply library को इंपोर्ट कर रहे हैं हम, R P I dot G P I O import time. फिर मैंने बॉर्ड मोड में सेट किया हुआ है। ये मोड क्या है ये आपको देखना है तो आपको फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं जो कि अवेलेबल है। उसके अंदर मैंने ये डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि what is meaning of this baud mode. Baud mode का मतलब क्या है, सेट मोड के अंदर आर्ग्यूमेंट जो G P I O dot baud लिखते हैं।
अभी जो स्विच है या तो उस बटन भी बोल सकते हैं, राइट। सो वो मैंने कनेक्ट किए हुए हैं ये पोर्ट्स पे seven, eleven, thirteen and fifteen. उसका मतलब है कि मैंने चार बटन कनेक्ट किए हुए हैं विथ Raspberry Pi बोर्ड, जो कि मैं यहाँ पे भी आपको दिखाऊंगा, सिमुलेशन में भी और एक्चुअल हार्डवेयर में भी दिखाऊंगा। तो मैंने मेरी जो स्विच या बटन आप बोल सकते हो उसको मैंने ये चार पोर्ट पे कनेक्ट किए हुए हैं और उसके बाद G P I O dot setup ये फंक्शन की हेल्प लेके मैं उसकी डायरेक्शन सेट कर रहा हूँ as input. So first argument is pin number and second is G P I O dot in, क्योंकि ये स्विच है, अगर एल ई डी होती तो G P I O dot out आता, बिकॉज मुझे उस पर राइट करना होगा, राइट, और उसके लिए मुझे डायरेक्शन आउटपुट चाहिए, बट अभी मुझे इनपुट चाहिए। सो, यहाँ पे मैंने चारों की डायरेक्शन सेट कर दी, राइट। उसके बाद नेक्स्ट वाइल ट्रू, सो ये एक इनफाइनाइट लूप है, ठीक है। ये इनफाइनाइट लूप के अंदर हम क्या कर रहे हैं, सब हो गया, डायरेक्शन सेट हो गई। नाउ अभी हम ये चारों स्विचों को कंटिन्यूसली मॉनिटर करेंगे। तो स्विच को रीड करने के लिए हमारे पास फंक्शन है, ये पूरा लॉजिक मैंने लिखा हुआ है, राइट। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फर्स्ट जो लाइन है वाइल ट्रू के अंदर वो है input state is equal to G P I O dot input in bracket B one. मतलब कि इनफाइनाइट लूप में फर्स्ट लाइन है मेरी सेवन नंबर की पिन को रीड कर रहा हूँ मैं, जो भी है वो, ठीक है। सेवन नंबर की पिन को मैं अभी रीड कर रहा हूँ। अभी देखो मैंने इसमें डिफ़ॉल्ट के लिए कुछ लिखा नहीं है, बट मैं जब हार्डवेयर पे ले जाऊंगा तब मैं दिखाऊंगा कि डिफ़ॉल्ट वैल्यू कैसे लिखते हैं, ठीक है। क्योंकि ये एक सिमुलेशन है इसीलिए मैंने इसमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू का कुछ दिखाया नहीं है, बिकॉज इसमें बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो ही है ये सिमुलेशन, ये वेबसाइट के ऊपर create dot with code dot U K के ऊपर। बट एक्चुअल हार्डवेयर में आपको डिफ़ॉल्ट वैल्यू सेट करनी पड़ेगी और वो आपको G P I O dot setup function के अंदर करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट पिन को रीड किया और फिर मैं इफ लूप के अंदर उसको चेक कर रहा हूँ कि if input state is equal to equal to true, मतलब कि मेरी फर्स्ट जो स्विच है सेवन नंबर की वो अगर प्रेस हुई है तो मुझे ट्रू मिलेगा। तो मैं सिंपली एक मैसेज प्रिंट करवा रहा हूँ, प्रिंट बटन वन प्रेस्ड, मतलब कि मैं यहाँ पे सिंपल एक मैसेज प्रिंट करवा रहा हूँ कि बटन वन प्रेस हुआ है। और उसके बाद एक डिले जनरेट किया हुआ है टू सेकेंड का। ये डिले इसीलिए है क्योंकि अगर यूज़र कंटिन्यूसली वो प्रेस करके भी रखेगा तो ये हर दो सेकंड में एक बार मैसेज प्रिंट होगा, ऐसा नहीं है कि कंटिन्यूसली मैसेज प्रिंट हो, राइट। सो ये लॉजिक के हिसाब से होता है, you can change this. Again Next line G P I O dot input B two उसको रीड करके एक अलग वेरिएबल में डाल रहा हूँ इनपुट स्टेट वन उसको भी मैं प्रिंट करवा रहा हूँ। अगर ट्रू होता है मतलब कि अगर सेकंड स्विच भी प्रेस होती है तो सेकंड मैसेज, थर्ड होती है तो थर्ड मैसेज, एंड फोर्थ होती है तो fourth message. So this is how continuously we will monitor all this four switches, right. Continuously हम चारों स्विचों को मॉनिटर करेंगे और उसके स्टेटस के हिसाब से हम मैसेज प्रिंट करवा रहे हैं। मतलब कि अगर यूज़र ने स्विच प्रेस की है तो मैसेज प्रिंट होगा, अगर ने यूज़र ने कुछ भी प्रेस नहीं किया है तो कुछ भी नहीं होगा, वो कंटिन्यूसली ये वाइल ट्रू के अंदर एग्जीक्यूट करता रहेगा, राइट। तो ये हुआ हमारा पूरा प्रोग्राम। अभी मैं ये वेबसाइट के ऊपर ही आपको रन करके दिखाता हूँ। ये सिमुलेशन में आप इस वेबसाइट पे जाके यही कोड लिखिए, ठीक है। ये एक ऑनलाइन सिमुलेशन टाइप का आपको एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं। जैसे आप रन पे प्रेस करोगे तो यहाँ पे आप देखो आपके पास एक कनेक्टर ओपन हो गया, GPIO connector, जो मैं अभी मैंने आपको बताया वैसा ही कुछ दिख रहा है ये, ठीक है। इसमें देखिए फर्स्ट पिन है, उस पर ऊपर कुछ वोल्टेज लेवल है, सेकंड थर्ड वो है GPIO है, जो आपको ग्रीन दिख रहा है वो GPIO है, राइट। उस पर अगर आप हाई लिखोगे तो आपको इधर आ, आ, ऐसा कुछ दिखेगा, मतलब कि वो ऑन हो रहा है। अभी वो सारे बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ है, ठीक है। मतलब कि जो वाइट स्पेस दिख रहा है मतलब कि बाय डिफ़ॉल्ट वो सारे ज़ीरो है। अगर आप इस पर कुछ एलईडी का प्रोग्राम लिखोगे ऑन ऑफ के लिए तो आप एक्चुअल में इसको ऑब्जर्व कर पाओगे, जो भी GPIO है रिस्पेक्टिव वो ऑन ऑफ होगा, ऐसा कुछ दिखेगा आपको, राइट। सो अभी मैं कोड को रन कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी देखो ये कंटिन्यूसली चेक कर रहा है, राइट। अभी कंटिन्यूसली चेक कर रहा है, अभी कोई भी कुछ भी हमने प्रेस नहीं किया है। अभी आप स्विच कैसे प्रेस कर सकते हो, राइट। तो स्विच के लिए कुछ पिन फिक्स की हुई है, seven, eleven, thirteen, fifteen, right. और यहाँ पे आप देख सकते हो पोर्ट्स भी है सेवन, इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन। अभी सब में वाइट स्पेस मतलब कि ज़ीरो है, मतलब कि कुछ भी प्रेस नहीं है, ठीक है। अभी हम जैसे ही कोई पर्टिकुलर को प्रेस करेंगे तो आपको ये मैसेज प्रिंट होगा, हो, दिखेगा, right. So let us press और let us make high particular port, ठीक है। यहाँ पे आपको मैसेज डिस्प्ले होगा, ये नीचे दिख रहा है वहाँ पे। एक्चुअली में वो एक इंटरनल टर्मिनल भी होता है, ठीक है, Raspberry Pi का। अगर सेकंड प्रेस करूँगा तो मैसेज आएगा, टू प्रेस, थर्ड करूँगा थ्री प्रेस और फोर्थ करूँगा तो फोर प्रेस आएगा, ठीक है। तो अभी आपको सब सेटअप समझ में आ गया, राइट। और ये पिन नंबर आपको याद रखनी है। तो मैं यहाँ पे जैसे ही सेवन्थ को देखो मैं टिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे मैसेज आया बटन वन प्रेस। अभी देखो दो सेकंड के बाद फिर से मैसेज आया। अभी मैं इसको रिलीज़ कर देता हूँ, मतलब कि मैंने पाँच छः सेकंड तक प्रेस रखा था, उसीलिए ये इतने मैसेज आए। अभी मैं इलेवन को प्रेस करता हूँ और रिलीज़ कर देता हूँ, ठीक है। नॉर्मली स्विच हम ऐसे ही प्रेस करेंगे तो दूसरा मैसेज आ गया बटन टू प्रेस, राइट। वैसे ही थर्टीन को करेंगे प्रेस रिलीज। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बटन थ्री प्रेस वाला मैसेज आ गया, ठीक है। वैसे ही फिफ्टीन को प्रेस रिलीज तो बटन फोर प्रेस आ गया, राइट। सो इसी हिसाब से आप मल्टीपल स्विच इंटरफेस कर सकते हैं। अभी मैं आपको यही कोड हार्डवेयर पर रन करके दिखाऊंगा, खाली चेंज यहाँ पे होगा कि सेटअप में हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू लिखेंगे, क्योंकि मुझे पता नहीं Raspberry पाई के पिन के ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, राइट। हम बेसिकली GPIO को ही रीड कर रहे हैं। अभी GPIO पे कोई फ्लोटिंग क्या बोलते हैं वोल्टेजेस हो सकते हैं, ठीक है। तो हम उसको फोर्सफुली सेट करेंगे, या तो ज़ीरो या तो वन। मतलब कि अगर मैं स्विच निकाल दूँ तो भी वो पिन पे मैं कोई डिफ़ॉल्ट वैल्यू रख सकता हूँ और मैं जब भी उसको रीड करूँगा तो वो वैल्यू मुझे मिलेगी। तो हम सेटअप ऐसा बनाएंगे कि बाय डिफ़ॉल्ट वो ज़ीरो हो जाए और अगर स्विच प्रेस हो तो वो हाई हो जाए, राइट। तो अभी मैं आपको ये हार्डवेयर दिखा रहा हूँ। यहाँ हार्डवेयर में आप देखिए यहाँ पे चार बटन है। ये एक इंटरफेस बोर्ड है, ठीक है। इसके ऊपर सारा अवेलेबल है, कीबोर्ड, स्विचेस। तो उसमें से मैंने ये बटन लिए हुए हैं और बाकी मैंने सप्लाई और ग्राउंड की पिन कनेक्ट की है Raspberry पाई के साथ। यहाँ पे देखिए चार बटन है, मैंने तीन ऑलरेडी लगा दिए हैं और मैं अभी फोर्थ आपके सामने लगाऊंगा, जिससे आपको आइडिया आए कि कनेक्शन कैसे होते हैं। इंटरनल सर्किट ऐसे है कि जब भी बटन प्रेस होगा तो 3.3 वोल्ट शॉर्ट हो जाएंगे विद this wire, और बाय डिफ़ॉल्ट मैं उस पर ज़ीरो रखूँगा। जैसे ही स्विच प्रेस होगी तो उसको 3.3 वोल्ट मिलेंगे, मतलब कि Raspberry पाई के पोर्ट पे हाई वैल्यू आएगी 3.3, और मैं, मैं इसमें कंडीशन ट्रू हो जाएगी और मैसेज प्रिंट हो जाएगा ऑन टर्मिनल, राइट। सो यही हम करने वाले हैं अभी। ये देखिए फोर्थ वायर मैंने जानबूझ के नहीं लगाया, अभी आपके सामने लगा के दिखा रहा हूँ। तो मैंने फोर्थ वायर भी लगा दिया अभी ये, ठीक है। ये सिंपल कनेक्टर है और जो उसका दूसरा एंड है वो मैं Raspberry पाई बोर्ड के कोई पर्टिकुलर GPIO के साथ लगाऊंगा। वो मैंने प्रोग्रामिंग में जो भी स्पेसिफाई किया है उसी GPIO पे मैं काउंट करके लगा रहा हूँ, ठीक है।
तो वैसे चार वायर हो गए, एक सप्लाई और एक ग्राउंड, ठीक है, इंटरफेस बोर्ड के साथ में। अभी मैं कोई भी स्विच प्रेस नहीं करूँगा तो ये सारे GPIO पे मुझे लो मिलेगा, और वो क्यों मिलेगा वो भी मैं आपको बताता हूँ प्रोग्रामिंग में। So this is the program, आप इसको ध्यान से देखने का ट्राई करिए। सेम प्रोग्राम है, सारे पिन सेम है, बट मैंने आपको जो बताया था GPIO dot setup, उसके अंदर थर्ड आर्ग्यूमेंट ऐड हो गई है। उसकी डायरेक्शन तो मैंने GPIO dot in कर दी, लेकिन थर्ड आर्ग्यूमेंट देखिए, pull up down is equal to GPIO dot P U D down. तो ये थर्ड आर्ग्यूमेंट है वो actually by default zero value write कर रही है, मतलब कि सेवन नंबर की जो पिन है मेरी उसकी डायरेक्शन तो सेट हो गई इनपुट, बट उस पर मैंने बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो लिख दिया। मतलब कि अभी मैं रीड करूँगा, अगर मैंने कुछ भी वो पोर्ट पे नहीं लिखा है तो भी मुझे क्या मिलेगा, डाउन, मतलब कि ज़ीरो। अगर यूज़र ने स्विच प्रेस की तो मुझे क्या मिलेगा, अप, मतलब कि वन। और इसी हिसाब से मेरे नीचे वाला लॉजिक है वाइल ट्रू के अंदर कि if input state is equal to equal to true then print the message. So now अभी मैं कोड को रन करता हूँ, ठीक है, और ये चार स्विच मैं वन बाय वन प्रेस करूँगा। यहाँ पे आप देखिए ये कोड है जो वो Raspberry पाई की ओएस के अंदर ही रन हो रहा है, थोनी आईडीई के अंदर, और मैं यहाँ से उसको रन करंट स्क्रिप्ट करूँगा, ठीक है। और जैसे मैं इसको रन करूँगा, अभी वो देखिए रनिंग कंडीशन में आ जाएगा, लेकिन कोई भी मैसेज प्रिंट नहीं हुआ। लास्ट वाली लाइन देखिए आप, कोई मैसेज प्रिंट नहीं हो रहा है क्योंकि अभी मैंने कोई स्विच प्रेस नहीं की। तो मैं जैसे ही कोई एक स्विच प्रेस करूँगा, आप यहाँ पे देखिए मैसेज में आएगा बटन वन प्रेस्ड, ठीक है, क्योंकि वो फर्स्ट कंडीशन ट्रू हो गई और इसीलिए मैसेज आया बटन वन प्रेस्ड, राइट। अभी मैं कोई और बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप देखिए नेक्स्ट मैसेज आएगा। जो भी बटन प्रेस करूँगा, टू सेकंड प्रेस करने पे, देन फोर्थ प्रेस किया तो four, button three press, button two press. मैं जैसे ही बटन को प्रेस करता रहूँगा उस हिसाब से मैसेज यहाँ पे प्रिंट होते रहेंगे, right. So this is how you can interface switch और बटन विथ Raspberry पाई। यहाँ पे मैंने डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाया कि कैसे बटन को इंटरफेस करते हैं।
नाउ आप बटन के जगह पे कुछ भी इंटरफेस कर सकते हैं जहाँ से आपको कुछ रीड करना है। लेटस से आपका कोई सेंसर है, फायर सेंसर है, बाय डिफ़ॉल्ट वो ज़ीरो दे रहा है, जैसे ही फायर डिटेक्ट होगी वो वन है, हाई देगा, वन देगा, राइट। तो आप बटन को रिप्लेस कर दो with that sensor and you can take appropriate decision. जैसे ही फायर आएगी, डिटेक्ट होगी, तो आप मैसेज प्रिंट करवा दो फायर डिटेक्टेड, या तो कोई बज़र है तो प्रिंट बज़र को हाई दे के उसको आप ऑन करवा सकते हो, या तो अगर एलईडी है तो उसको ऑन करवा सकते हो, right. So this is how you can take decision by observing particular pin और GPIO, राइट। सो ये एक्सपेरिमेंट में हमने क्या सीखा कि स्विच को या बटन को कैसे इंटरफेस करते हैं Raspberry Pi से। मेरे फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको एलईडी का बताया है, इसमें मैंने आपको बटन का बताया है। आप ये दोनों को कंबाइन करके एक छोटा सा प्रोजेक्ट जैसा बना सकते हो। सो ये वीडियो में इतना ही। ऐसे वीडियो और देखने के लिए please like and subscribe my channel. Thank you.